नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे इस विशेष कार्यक्रम में जिसका नाम है श्रद्धा मंच और मैं हूं मौलिका शर्मा। कहते हैं गुरु बिन ज्ञान संभव नहीं। बिल्कुल गुरु की आवश्यकता हमें पग पग पर पड़ती है जब हमें ज्ञान की प्राप्ति चाहिए होती है, जब हमें जीवन जीने की कला को समझना होता है, क्योंकि गुरु बिन ज्ञान वास्तविकता में संभव नहीं। गुरु ही है जो हमें राह दिखाते हैं, हमें अंधकार से प्रकाश की ओर ले जाते हैं। और आज इस कार्यक्रम के जरिए एक ऐसे ही गुरुश्री जिनका सानिध्य हर व्यक्ति प्राप्त करना चाहता है, जो समाज में अपना एक विशेष स्थान बना चुके हैं। हम बात कर रहे हैं परम पूजनीय महामंडलेश्वर स्वामी श्री भास्करानंद सरस्वती जी महाराज की। शुभारंभ करते हैं अपने इस विशेष कार्यक्रम का, आशीर्वाद लेते हैं गुरुदेव का। गुरुदेव बहुत बहुत स्वागत है आपका, नमस्कार।
नमस्कार, बहुत बहुत आपको आशीर्वाद, बहुत बहुत मंगल कामना।
गुरुश्री, सबसे पहले आपसे जानना चाहूँगी, आज की जो रूपरेखाएं बनी हुई हैं, धर्म के साथ कर्म और कर्म के साथ धर्म को लेकर चलना कई बार बहुत मुश्किल होता है। इस स्थिति में व्यक्ति किस प्रकार इन प्रश्नों के उत्तर जान पाए, आप हमें बताएं।
धर्म धारणा का नाम धर्म है, सतपथ का नाम धर्म है, सदाचरण का नाम धर्म है, न्याय का नाम धर्म है, सत्शिक्षा का नाम धर्म है। हम जिस तरह से हमें अपने प्राणों को लेने के लिए किसी और आवश्यकता नहीं पड़ती है कि हम कुछ और अन्य करें, हमारे सभी अंगों के साथ ये प्राण भी है, आँख भी है, कान, उसी तरह से कर्म के साथ में धर्म भी बहुत व्यवस्थित ढंग से चल सकता है, बशर्ते आपको धर्म पालन करना आए तो।
हम्म
आजकल व्यक्ति धर्म का मतलब समझता है कि कुछ रूढ़िवादिता, ये करना वो करना, नहीं। धर्म का मतलब है सदाचरण। आपके जीवन में आपका आचरण सही रहे, आपका मार्ग सत्य का रहे, प्रेम का रहे, करुणा का रहे, यही मुख्य धर्म है। और ये कोई बहुत मुश्किल नहीं है, बहुत सहज है।
जी,
आज का व्यक्ति धर्म को पता नहीं क्या समझता है कि हम धर्म नहीं, अरे आप चल करके तो देखो, इससे सहज मार्ग और कुछ है नहीं।
हम्म
बस थोड़ा सा चलने में आपको एक जो आपकी दिशा है वो दिशा थोड़ी सी बदलनी पड़ेगी।
हम्म
आपने दिशा बदल ली तो धर्म आपके लिए बहुत सहज है।
जी, कहा जाए व्यक्ति दिशाहीन हो जाता है, लेकिन वो सदाचार व्यक्ति के भीतर कैसे आए गुरुश्री, आप हमें बताएं।
सदाचार के लिए आपको अच्छे लोगों का संग करना पड़ेगा।
हम्म
उस अच्छे लोगों में जो सदमार्ग पर चल रहे हैं ऐसे लोगों का संग करें और सदग्रंथों का अध्ययन करें, हमारे धर्म ग्रंथों का अध्ययन करें।
हम्म
और सबसे बड़ी बात है आपकी संगति अच्छी होनी चाहिए।
जी
आपकी संगति अच्छी नहीं होगी तो आपको अच्छे मार्ग पर चलने में बहुत परेशानी है। और संत पुरुषों का संग, अच्छे पुरुषों का संग, महापुरुषों का संग, बिना गुरु कृपा के कुछ भी संभव नहीं है, ऐसा हमारे शास्त्र कहते हैं। अच्छे महापुरुषों का संग करो आप। और सबसे बड़ा है दुसंग से बचे हम।
कुसंग से हम बचें। कुसंग से आप जितना बच सकते हो, हम ये कहते हैं कि आपने भले एक बार आपने दान नहीं किया, लेकिन अगर चोरी आपने नहीं की तो वो भी दान से बड़ा नहीं है, है ना।
बिल्कुल बिल्कुल
आपने एक बार किसी को आपने रोटी नहीं खिलाई, लेकिन किसी की रोटी नहीं छीनी, तो ये भी जो है एक बहुत बड़ा कार्य है।
बिल्कुल बिल्कुल।
तो हम दुसंग से बचें। एक बार आप सत्संग न करें चलेगा, लेकिन कुसंग से बचें, हम दुर्व्यसनों से बचें, दुसंग से हम बचें, ये बहुत ज़रूरी है। और आप दुसंग से बच गए, कुसंग से आप बच गए, तो फिर सदमार्ग पर चलने में आपको कोई भी आप
जी गुरुश्री, धर्म क्या है?
धर्म की व्याख्या एक शब्द में कहना बहुत मुश्किल है कि मैं एक शब्द में आपके धर्म की व्याख्या करूं, लेकिन संक्षिप्त रूप में जो धर्म के लिए कहा गया है, धार्यते इति धर्मः, जो धारण किया जाता उसका नाम धर्म है, जिसके धारण करने से हमारा दोनों लोक कल्याणकारी होता है, ये लोक भी और परलोक भी, जिसको धारण करने से अच्छा बनता उसका नाम धर्म है। मैं संक्षिप्त में आपसे कहूँ तो धर्म की ये व्याख्या है।
जी, जैसा कि गुरुश्री मैंने शुरुआती में कहा कि गुरु का सानिध्य हर व्यक्ति को प्राप्त नहीं होता, लेकिन जिसको सानिध्य प्राप्त हो जाता है, जिनको उनका संग मिल जाता है, जीवन जीना बहुत सरल हो जाता है। ऐसे गुरु की तलाश हर व्यक्ति करता है। गुरु की तलाश कैसे हो?
सबसे पहले बात है कि अगर आप प्रज्ञावान हैं, अंधे नहीं आप, प्रज्ञावान हैं आप, तो आपको पता चलेगा कि कौन अच्छा है कौन नहीं है, क्योंकि हमारे परमात्मा ने हमको बुद्धि दी है, तो व्यक्ति देखने से, उसके आचरण से पता चलता है कि अच्छा है कि बुरा है।
हम्म जी।
पहली बात तो ये है कि हम अच्छे गुरु को ढूंढने के लिए थोड़ा सा बुद्धि का प्रयोग करें, थोड़ी समझदारी का प्रयोग करें कि अच्छा है कि नहीं है, तो एक तो उससे आपको पता चलता है। दूसरी बात मैं एक और कहता हूँ कि आप अच्छे बन जाओ। हमारे यहाँ एक सिद्धांत है, शास्त्र कहते हैं कि अच्छे गुरु की तलाश मत करो, आप अच्छे शिष्य बन जाओ, और जिस दिन आप अच्छे शिष्य बन जाओगे उस दिन वो परम सत्ता आपके सामने, एक सदगुरु के सामने अपने आप प्रकट हो जाएगी, या वो परम सत्ता आपके सामने एक अच्छे सदगुरु को अपने आप ले आएगी जो कि छुपे हुए। आज हो क्या रहा है, जो अच्छे महापुरुष हैं, जो अच्छे गुरु हैं, वो पर्दे के पीछे छुपे हुए हैं। और आज जिसको हम, मैं बहुत वैसे मैं क्या कहूँ शब्दों को, जो बहुत आडंबर वाले हैं वो आगे हैं, ठीक है ना, आडंबर आगे आ गया है, सत्यता वो पीछे छुप गई है।
जी, बिल्कुल सत्य है, बिल्कुल पीछे छुप गई है, हाँ
लेकिन आप अच्छे शिष्य बन जाओ, जिस दिन आप अच्छे शिष्य बन जाओगे वो परम शक्ति आपके सामने उन छुपे हुए महापुरुषों को लाके खड़ा कर देगी।
जी गुरुजी, यहाँ पर एक और प्रश्न ये उठता है कि सत्य सामने कैसे आए?
हाँ, सत्य आगे आने के लिए आपको सत्य मार्ग पर चलना पड़ेगा।
हम्म
जब आप सत्य मार्ग पर चलोगे तो सत्य अपने आप आ ही जाएगा। सत्य छुपता नहीं है, बादल सूर्य को छुपा नहीं सकता है, कुछ देर के लिए ढक जरूर देगा लेकिन छुपा नहीं सकता है।
जी बिल्कुल।
कभी न कभी वो सूर्य अपने आप आ ही जाता है, बादलों को हटना पड़ता है। बादलों का जीवन काल बहुत छोटा होता है, सत्य का भी असत्य का भी जीवन काल बहुत छोटा होता है, बहुत लंबा नहीं होता है, तो सत्य सामने आ ही जाता है। लेकिन उस सत्य को पाने के लिए आपको सत्य का आचरण करना पड़ेगा। सत्य का आचरण करने के लिए मैं सरल शब्दों में कहूँगा, आपको सदशिष्य बनना पड़ेगा।
जी।
सत्शिष्य का मतलब है कि आपके जीवन में वह सदाचरण हो, आपके जीवन में वो ललक हो, वो जिज्ञासा हो। आजकल है क्या कि बस एक ट्रेंड चला हुआ, गुरु बनाना, गुरु बनाना, गुरु बनाना ना। आप सड़ से सड़ संपत्ति आपको आ जाए, आपके यहाँ क्षमा आ जाए, आपके यहाँ जो है संतोष आ जाए, आपके यहाँ शील आ जाए, ये सब चीज़ें सद्गुण आपके अंदर आ जाए ना, तो फिर गुरु ढूंढने की जरूरत आपको नहीं है। एक तो वो परम सत्ता अपने आप को अपने आप आपको बोध करा देगी, और न भी आपको बोध होगा तो कोई ऐसा बोध महापुरुष आपके सामने प्रकट करा देगी जो आपको संपूर्ण बोध करा देगा। लेकिन आज हो क्या रहा है, व्यक्ति आजकल वो है ना तत्काल का है, स्टैंड चाहिए सबको, बिल्कुल हथेली पर दही जमाना चाहते हैं कि बिल्कुल तत्काल मिल जाए हमें, बिल्कुल तत्काल परमात्मा मिल।
हम्म हम्म जी। बिल्कुल। जी।
नहीं, बहुत काल करिए सत्संगा। हमारे यहाँ कहा जाता है कि बहुत काल तक जब आप सत्संग करते हैं, लंबे समय तक जब आपकी साधना चलती है, ये धर्म मार्ग कोई बहुत तत्काल का धर्म मार्ग नहीं है कि आपने चुटकी बजाई और हो गया, नहीं।
हम्म हम्म
ये धर्म मार्ग प्रतीक्षा का मार्ग है, ये साधना का मार्ग है, ये तप का मार्ग है, ये सत्य का मार्ग है। इस पर आप चलो, आपको जरूर प्राप्त होगा।
बिल्कुल तप का मार्ग है और इस पर कई बार जो व्यक्ति चलता है उसे सत्य की राह भी मिलती है और साथ ही साथ वो सत्यता की ओर अग्रसर भी होता है। गुरुश्री, एक जी जी एक विशेष बात और जानूंगी आपसे कि जब व्यक्ति गुरु के सानिध्य में जाता है तो कई चीज़ें उसमें ऐसी होती हैं जो अच्छी होती हैं, जो सकारात्मक भाव से होती हैं, लेकिन कई बार हमने देखा है कि कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जिन प्रश्नों के उत्तर व्यक्ति नहीं जान पाता है।
बिल्कुल बिल्कुल।
जैसे अगर हम आज के दौर की बात करें, जीवन में बहुत समस्याएं हैं, उन समस्याओं को देखते हुए आप क्या कहेंगे, क्या समाधान किया जाए?
समाधान, आप साधना पथ पर चलो, हर चीज़ का समाधान है।
हम्म
और आप उस मार्ग पर चल के तो देखो, उस मार्ग पर आप चलोगे। विद्यार्थी जिस समय प्रारंभ करता है उस समय वो अबोध होता है, उसके लिए जानने के लिए बहुत चीज़ें होती हैं, लेकिन जो जो आगे बढ़ता चला जाता है तो उसके सब समाधान होते चले जाते हैं कि नहीं।
हम्म हम्म
एक प्राइमरी में पढ़ने वाले बच्चे को और एक जिसने हाई उच्च शिक्षा प्राप्त की है उसमें और उसमें अंतर है ना। तो जब प्रारंभ आप करो तो उस रास्ते पर, उस मंजिल तक आप पहुंचोगे ही पहुंचोगे, लेकिन पहुंच आवश्यकता है उस मंजिल पर पहुंचने की, उस रास्ते पर चलने की। आजकल हम करते क्या है कि हमने थोड़ा सा किया और सोचते कि हमें बहुत कुछ मिल जाए, है ना।
जी,
ये थोड़ा सा करके बहुत कुछ मिलने का, बहुत कुछ करने के बाद आपको फिर थोड़ा मिलेगा और थोड़ा परमात्मा है, है ना।
हम्म
पूर्ण मदः पूर्ण मिदम, वो छोटे से छोटा भी है, बड़ा से बड़ा, तो वो मिलता है आपको जब एक सतत आप साधना करो, सतत। जिस तरह से गंगा समुद्र को कब प्राप्त करती है, सतत चलती है तो प्राप्त करती है।
जी जी
ऐसा तो नहीं है कि गंगा एक दिन चली और फिर लेट गई सोचे समुद्र में। सर उसी तरह से ये धर्म मार्ग आपका सतत मार्ग का है, इस मार्ग पर आप सतत चलते रहो, आपके जीवन से वो सद्गुण समाप्त न हो तो निश्चित ही आपको मंजिल मिलेगी मिलेगी।
जी। कर्म में कैसे परिवर्तन लाया जाए गुरुजी, आप हमें बताएं, थोड़ा सा मार्गदर्शन दें हमें।
कर्म में परिवर्तन लाने की आ, हमारे कर्म सुकर्म हो, यही तो आपका प्रश्न है ना कि हमारे कर्म सुकर्म हो।
जी जी।
उसके लिए परिवर्तन लाने के लिए जीवन में एक तो सत्यता हमारे जीवन में रहे।
हम्म।
सत्यता एक ऐसा बड़ा सद्गुण है कि जो हमको अधर्म की तरफ जाने से रोकता है। तो जीवन में सत्याचरण रहे, वो सबसे जरूरी है।
जी, सत्य क्या है?
सत्य झूठ से, छल से, फरेब से परे होने का नाम सत्य है।
हम्म।
हम झूठ से दूर हों, फरेब से दूर हों, छल से दूर हों, कपट से दूर हों, इसका नाम सत्य है।
लेकिन अगर आज के दौर की बात करें गुरुजी, हर व्यक्ति को लगता है कि नहीं जो मैं बोल रहा हूँ वो सच है, सामने वाला कहता है नहीं आप झूठ बोल रहे हैं, जो दूसरा व्यक्ति कहता है वो कहता है मैं सच बोल रहा हूँ। तो इस असमंजस में जो व्यक्ति आज के दौर में है उस स्थिति से कैसे बाहर निकले?
व्यक्ति, यही तो यहाँ पर गुरु की आवश्यकता पड़ती है।
जी जी।
यहाँ पर गुरु की आवश्यकता पड़ती है कि क्या सत्य है और क्या असत्य है, इसको बताने वाला दो व्यक्ति। जिस तरह से इसको मैं इस तरह से कह सकता हूँ आपको कि जिस तरह जो छोटे छोटे बच्चे आपस में लड़ रहे हों तो उसका निर्णय कौन करेगा?
जी। हम्म।
उनसे बड़ा कोई होगा वो निर्णय करेगा।
जी जी।
दोनों बच्चे आपस में निर्णय नहीं करते, वो कहता है मैं सही हूँ, वो कहता है मैं सही हूँ, ठीक है।
मैं सही हूँ जी।
और उनका निर्णय कौन करता है? जो उनसे बड़ा होता है वो।
बड़ा होता है।
ठीक यही काम गुरु करता है कि दो अबोध, दो अज्ञानी व्यक्ति जब लड़ रहे होते हैं कि नहीं मैं सही मैं सही हूँ, तो फिर उनका निर्णय एक सदगुरु करता है, उनसे जो उच्च स्थिति पर पहुंचा हुआ वो करता है। तो वो जो मार्ग बतलाए वो मार्ग सत्य है, ऐसा माना जाता है।
जी, थोड़ा सा राजनीति के संदर्भ में भी जानूंगी, राजनीति में धर्म और धर्म में राजनीति उचित है या नहीं?
राजनीति में धर्म होना चाहिए, लेकिन धर्म में राजनीति नहीं होनी चाहिए।
जी।
धर्म बिल्कुल परे तत्व है, उसमें राजनीति नहीं है। उसमें अगर राजनीति मिल गई तो धर्म विकृत हो जाएगा, लेकिन राजनीति से धर्म चला गया तो राजनीति विनष्ट हो जाएगी।
हम्म।
राजनीति का आधार धर्म है, राजनीति में धर्म जरूर होना चाहिए। धर्म विहीन राजनीति वो फिर राक्षसी नीति हो जाती है।
हम्म।
उस रात उस वो हम मानुषी अगर उस नीति को बनाना, राजनीति को बनाना, उसमें धर्म होना जरूरी है, लेकिन धर्म में राजनीति नहीं आनी चाहिए। धर्म राजनीति से विशुद्ध परे का विषय है। धर्म में अगर राजनीति आ जाएगी तो वो राजनीति जो है विकृत हो जाएगी, लेकिन राजनीति में जब धर्म आता है तो वो राजनीति खिलती है, वो राजनीति जो है वो अच्छे मार्ग पर चलती है।
गुरुजी, व्यक्ति सही मार्ग पर कैसे चलेगा?
मैंने पहले भी यही बात आपसे कही है, व्यक्ति सही मार्ग पर चलने के लिए तीन चार चीज़ों को हम लोग देख लें जहाँ तक हो सके।
हम्म।
मैं भी समझता हूँ कि आज का समय थोड़ा सा बहुत पाश्चात्य संस्कृति वाला समय है, हम कोई अपने बहुत उस प्राचीन भारत में नहीं रह रहे हैं। आजकल हम बनते हुए अमेरिका की तरह रह रहे हैं कि जो हम अमेरिका की तरफ बनते चले जा रहे हैं, विदेशों की तरफ हम लोग चलते चले जा रहे हैं।
जी। हम्म।
तो आज का भारत वो भारत नहीं है।
जी बिल्कुल।
हमारा आदिकालीन भारत, पौराणिक भारत हमारा भारत का नहीं है। आज के भारत तो मैं ये कहूँ कि हमारा ये पाश्चात्य वाला भारत है, तो कोई अतिशयोक्ति नहीं होती, नहीं होगी। तो आज के लिए मैं इतना ही कह सकता हूँ कि आज का आदमी जहाँ तक हो सके थोड़ा असत्य से बचे, असद आचरण से बचे, हमारा मार्ग जो है थोड़ा सा सुसंस्कृत हो, अच्छा हो, और जहाँ तक हो सके थोड़ा बहुत भजन पूजन की तरफ भी व्यक्ति अग्रसर रहे। जीवन में थोड़ा सा आपके भजन पूजन रहेगा तो आपका जीवन थोड़ा सा एक आपको एक ऊर्जा मिलती है। भजन पूजन आपको एक ऊर्जा देता है, आपको एक नवजीवन देता है। तो जीवन में भजन पूजन का भी बहुत महत्व है। परमात्मा चिंतन, सदाचरण, सत्य का मार्ग और दुष्ट जनों से थोड़ा सा दूरी बना करके आप चलो, आपका मार्ग बहुत प्रशस्त रहेगा।
बहुत सुंदर गुरुजी। परमेश्वर के दर्शन के लिए व्यक्ति घर से बाहर जंगलों की ओर जाता है, क्या वो घर पर रहकर भी उस परमेश्वर के दर्शन नहीं कर सकता?
जंगलों में जाने की पहले बात थी, जंगलों में जाकर के व्यक्ति साधना करता था।
हम्म।
घर का माहौल थोड़ा सा प्रपंची माहौल होता है, प्रपंच का माहौल होता है घर में, थोड़ा सा वातावरण दूसरा होता है।
हम्म।
जंगल में व्यक्ति साधना के लिए इसलिए जाया करता था कि वहाँ एकांत है, वहाँ पर कोई भी आपको जो है डिस्टर्ब करने वाला नहीं, वो कई चीज़ें ऐसी हुआ करती थी।
नहीं होता। जी जी।
लेकिन आज के समय में जंगल रहे नहीं, और आज का व्यक्ति इतना जो है वो आ, सुविधाभोगी हो चुका है कि उसके लिए थोड़ा जंगल असंभव सा है।
हम्म। जी।
पहले का जीवन कठोर जीवन था तो वो जंगल में रह सकता था, लेकिन आज का जीवन सुविधाभोगी जीवन हो चुका है, इसलिए आज का व्यक्ति जंगल में तो रह नहीं सकता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
घर में ही रह करके आप उस घर को ही वृंदा, जैसे आज वृंदावन में आप इस घर को ही आप वृंदावन बना सकते हो, अपने हृदय को ही वृंदावन बना सकते हो।
जी।
घर में रह करके भी आपको उस परम सत्ता का दर्शन हो सकता है, उस परम सत्ता का साक्षात्कार हो सकता है। बस साधना की आवश्यकता है। साधना करने के लिए कहीं भागने की जरूरत नहीं है, क्योंकि जंगल में भी आप जाओगे तो वहाँ भी हवा है, वहाँ भी आकाश है, वहाँ भी पानी है, सब कुछ तो वहीं है जो आपके घर में है।
बिल्कुल। हम्म। जी।
केवल यहाँ पर आपका छत है, यहाँ पर आपकी थोड़ी सुविधाएं, वहाँ पर सुविधा नहीं, बाकी इसके अलावा और कुछ भी नहीं है।
नहीं है। हम्म।
बाकी आप घर में रहते हुए भी अपने उस पर बिल्कुल परमेश्वर के दर्शन आप कर सकते हैं।
परमेश्वर के दर्शन कर सकते हैं, लेकिन तब भी बहुत ज़रूरी है गुरुजी, यदि वास्तविकता में आप उस परमेश्वर के दर्शन करना चाहते हैं तो।
तप तो जीवन में जरूरी है ही है। आप तप का मतलब है कि आंतरिक साधना आपकी, आंतरिक साधना जब तक नहीं होगी आपकी, तब तक वो मिलने वाला नहीं है।
हम्म। हम्म।
आप ये कहो कोई विद्यार्थी बिना पढ़े जो है शिक्षा प्राप्त कर लेगा, ये संभव है?
बिल्कुल संभव नहीं है।
उसके लिए जिस तरह से पढ़ाई जरूरी है तभी वो शिक्षा प्राप्त, उसी तरह से उस परम सत्ता के लिए तप जरूरी है, आंतरिक साधना जरूरी है। बिना साधना के आप वहां तक नहीं जा सकते हो, तो साधना बहुत जरूरी है।
जी। गुरुदेव, बहुत खूबसूरत बातें इस कार्यक्रम के जरिए आपने हमारे तमाम दर्शकों को बताई। हम चाहेंगे चलते चलते संदेश स्वरूप जरूर आप कुछ कहें।
आज के समाज को और विशेष करके युवा पीढ़ी के लिए मेरा यही संदेश है और बार बार यही मेरी विनती है कि आपका जीवन आनंदपूर्ण बने। ये जीवन हमें मिला किस लिए है? हमारा ये जीवन पशुओं की तरह जीने के लिए नहीं बना है, बल्कि हम मनुष्य बने, नर से नारायण की तरफ जाने के लिए हमारा ये मनुष्य जीवन बना है। और नारायण का मतलब कोई भगवान नहीं, कोई नारायण का मतलब जीवन आनंदपूर्ण रहे। परमात्मा आनंद स्वरूप हमारे यहाँ कहा गया है। उस आनंद को जीवन में लाने के लिए थोड़ा थोड़ा आप अध्यात्म की तरफ भी चलते चले जाओ। अध्यात्म में आनंद है, संसार ये दुखालय है, यहाँ दुख है। इस दुख से बचने का सरल सा उपाय है, थोड़ा आप अध्यात्म की ओर चलो, थोड़ा जीवन में सत्य लाओ, जीवन में जो है सदाचरण लाओ। ये सब चीज़ें आप अच्छे आचरण जीवन में लाओगे तो आपके जीवन में आनंद आएगा। यही मेरी आप सब लोगों के लिए संदेश है, यही मेरे आप सब लोगों के लिए विनम्र प्रार्थना है।
गुरुदेव, आज भी आपकी तमाम जानकारियों के लिए बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद, नमस्कार।
ओम ओम।
आज के हमारे इस विशेष कार्यक्रम में आप हमें दें इजाज़त, हम फिर हाजिर होंगे कुछ और नई जानकारियों के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।